हेलो बच्चों, अब तक हमने पढ़ा था पुष्पक यान शंबूक में। आज हम पढ़ेंगे उनका नया अध्याय है वन देवता। तो वन देवता हम पढ़ेंगे, इसमें किस तरह का वर्णन हुआ है, क्या क्या है, वो सब हम इसमें देखेंगे। तो <clears throat> पवन से नभयान का पाकर पता चले स्वागत के लिए वन देवता। साँझ को भी फूल सब खिलने लगे, तरु शिखर उल्लास से हिलने लगे। भर गया वन प्रांत स्निग्ध सुगंध से, रोम पुलकित राम के संबंध से। तो कवि गुप्त जी कहते हैं, बताते हैं, वर्णन करते हैं कि श्री राम जैसे ही पुष्पक यान द्वारा दंडक वन के समीप पहुँचते हैं, वैसे ही हवा से नभ चालित यान का पता चलते ही श्री राम के स्वागत के लिए वन देवता निकल पड़ते हैं। श्री राम के आने का समाचार पाकर तथा वन देवता द्वारा उनके स्वागत की तैयारी में शाम को भी सभी फूल खिलने लगते हैं। कहने का मतलब है दिन में सूरज की रोशनी में तो फूल खिलते ही हैं और शाम ढलते मुरझा जाते हैं, लेकिन राम के स्वागत के लिए शाम को भी फूल मुस्कुरा रहे हैं। सभी पेड़ उल्लास से हिल रहे थे, पूरा वन प्रदेश कोमल मधुर खुशबू से भर गया था। वन देवता इस प्रकार प्रफुल्लित हो रहे थे मानो पेड़ पौधों फूलों सुगंध एवं हवाओं में हवाओं के रूप में उनका रोम रोम खिल रहा हो। इतनी प्रसन्नता चारों तरफ व्याप्त थी जिसका आभास प्रकृति के प्रत्येक अंग से स्पष्ट दिखाई दे रहा था। तो यहाँ पर दंडक वन में प्रवेश करने पर राम के वन देवता है उनका स्वागत करते हैं, उसका वर्णन हुआ है। भाषा बड़ी सीधी सी है, सरल सी है। आगे है फिर अगला। पक्षियों की पंक्तियां उड़ने लगी, दिव्य बंधनवार सी जुड़ने लगी। आ गए सब पास जो भी दूर थे, नृत्य में खोए प्रमत मयूर थे। झुंड हिरणों के सिमट आए सभी, स्वर्ग मृग के बधिक से संकित अभी। तो कवि गुप्त जी बताते हैं कि जैसे ही राम का यान वन के प्रवेश द्वार पर रुकता है, वायु से नभयान का पता पाकर देवता उनके स्वागत को निकल पड़ते हैं। आगे कहते हैं प्रकृति के नाना रूपों द्वारा प्रफुल्लित होकर वन देवता उनका स्वागत करते हैं। दिन में खिलने वाले फूल भी रात में भी उनकी आभा बिखेर रहे हैं। यहाँ कवि कहते हैं कि पक्षियों की पंक्तियाँ उड़ने लगी, बंधनवार की समानता इसलिए दी है। और वो कहते हैं कि पक्षियों की पंक्तियाँ आकाश में बंधनवार से उड़ने लगी, क्योंकि देखा होगा आकाश में जब पक्षी उड़ते हैं तो एक पंक्ति बना करके इस तरह से उड़ते हैं, वो एक के पीछे एक होते हैं, तो ऐसा लगता है जैसे कोई उनके स्वागत के लिए बंधनवार बना दी हो।
दिव्य बंधन वारसी जुड़ने लगी। आगे वो कहते हैं, आ गए सब पास जो भी दूर थे। आगे कहते हैं, कभी राम के आने का संदेश पाकर सभी मयूर पास में आ जाते हैं, नृत्य में खोए प्रमत्त मयूर थे तो पास आ जाते हैं जो अभी तक मदहोश होकर नृत्य में लीन थे, खोए हुए थे, डूबे हुए थे। झुंड हिरणों के सिमट आए सभी स्वर्ग मृग के बधिक से संकित अभी। सभी हिरणों के झुंड भी नज़दीक आ गए थे, लेकिन थोड़े से शंकित थे। उन्हें अपनी मृत्यु का भय था, क्योंकि वे जानते थे कि राम ही वे भगवान हैं जिन्होंने स्वर्ण मृग अर्थात सोने से बने मृग को बाण मारा था। इससे स्पष्ट होता है कि प्रकृति के सभी प्राणी राम कथा से जुड़ी हर बात से परिचित थे। आगे है स्वर्ण मृग का यहाँ पर रूपक अलंकार आया है वहाँ पर, और बंधन वारसी में उपमा अलंकार है। आगे है, हिरनिया ही उन्हें भय से वारती, मैथिली सी राम रूप निहारती, पुष्प वर्षा दृष्टि पथ में पास पुष्पक यान के आते हुई, विरुद्धों की चेतना आलोक के संगीत ने जैसे छुई, मंत्र से किलित दिशाएँ स्तब्ध थीं, पढ़ रही शंबूक का प्रारब्ध थी। अब पुष्पक यान में बैठकर दंडक वन में जैसे ही पहुँचे राम, जहाँ उन्हें शूद्र मुनि शंबूक की तलाश है, ऐसे में राम को आया देख प्रकृति अपने अन, नाना रूपों में प्रफुल्लित होती है। तो कवि गुप्त जी बताते हैं आगे कि हिरनिया ही उन्हें भय से वारती, कि राम को आया देख प्रकृति में चारों तरफ खुशी की लहर व्याप्त हो गई है। और <coughs> सॉरी, हिरणों के झुंड हिरणों के झुंड उनके समीप आकर खड़े हो गए थे और भय से दूर खड़ी हुई हिरणियाँ सीता के समान राम के रंग रूप को निहार रही थी। भय से वारती मैथिली सी राम रूप निहारती, सीता के समान, मैथिली मतलब सीता, तो सीता के समान राम के सौंदर्य को दूर से ही निहार रही थी, क्योंकि उन्हें भय था कि स्वर्ण मृग का बधिक अर्थात श्री राम कहीं उन्हें मारने तो नहीं आए हैं। पुष्प वर्षा दृष्टि पथ में पास पुष्पक यान के आते हुई, जहाँ तक दृष्टि जाती थी वहाँ तक फूलों की वर्षा हो रही थी, लेकिन अचानक जैसे ही आभास हुआ कि विरुद्धों की चेतना आलोक के संगीत ने जैसे छुई, संगीत ने जैसे छुई, जैसे ही आभास हुआ कि विरोध की लहर अर्थात राम का गुस्से में होना महसूस हुआ, वैसे ही पूरे वन प्रांत के आलोक में अर्थात जो खुशियों की लहर थी वो विरोध की चेतना उसमें विरोध की चेतना प्रविष्ट हुई। मंत्र से किलित दिशाएँ स्तब्ध थी, पड़ रही शंबूक का प्रारब्ध थी। एक सन्नाटा सा चारों तरफ छा गया। मंत्रों के उच्चारण से बंधी हुई दिशाएँ सुन्न पड़ गई थी, निश्चेष्ट हो गई थी, कोई चेष्टा नहीं थी, उनमें कोई क्रिया नहीं थी। दिशाओं का राम की चेतना को समझकर चारों दिशाएँ भयभीत थीं, वे सभी शंबूक के भाग्य में लिखा हुआ पढ़ रही थीं।
अर्थात कवि कहना ये चाह रहे हैं कि जैसे ही राम के हृदय में क्रोध भरी चेतना का आभास दिशाओं को हुआ, पूरी प्रकृति पर जैसे सुन्नपात हो गया, सन्नाटा छा गया। सभी डर कर शंभू के भाग्य में क्या लिखा है उस पर विचार कर रहे थे। आगे है, स्वस्ति पद वन देवता पढ़ने लगे, शब्द स्वर सोपान पर चढ़ने लगे। राम राघव नाम का कल्याण हो, खड़गधारी राम का कल्याण हो, फिर नयन अभिराम का कल्याण हो, त्याग में निष्काम का कल्याण हो। तो कवि बताते हैं कि जैसे ही राम <clears throat> धीरे धीरे उनके शब्द शब्द स्वरों की सीढ़ियां चढ़ने लगे, वन देवता स्वयं स्वस्ति पदों का उच्चारण करने लगे। कि वन देवता जैसे ही दौड़े दौड़े गए, राम का स्वागत किया, राम के स्वागत के हेतु दौड़ते हुए आए तो चारों तरफ शुभ मंत्रों का उच्चारण होने लगा। स्वस्ति पद वन देवता पढ़ने लगे। वन देवता स्वयं स्वस्ति पदों का उच्चारण कर रहे थे। शब्द स्व, स्वर सोपान पर चढ़ने लगे। धीरे धीरे उनके शब्द स्वरों की सीढ़ियाँ चढ़ने लगे। कहने का मतलब ये है कि वन देवता द्वारा जो उच्चरित शुभ मंत्र थे की तीव्रता थी वो आकाश में गूंजने लगी। राम राघव नाम का कल्याण हो, उनके शुभ मंत्रों में राम के नाम का कल्याण था। कहने का मतलब ये कि वन देवता कह रहे थे कि हे राम, हे राघव, तुम्हारा कल्याण हो, खड़गधारी राम का कल्याण हो, तुम्हारा हर कार्य सफल हो, जिस भी कार्य के लिए निकले हो उसमें सफलता प्राप्त हो। और हे खड़गधारी अर्थात जिसके हाथों में तलवार है, सुशोभित है, जो शत्रुओं का विनाश करती है, फिर नयन अभिराम का कल्याण हो, तो विनाश करती है उस वीर पुरुष राम का कल्याण हो। नयन अभिराम अर्थात जिसके सुंदर नेत्र हैं, अर्थात सुंदर नेत्रों वाले, नील कमल अर्थात नीले कमल के समान माना जाता है उनको, उस राम का कल्याण हो। त्याग में निष्काम का कल्याण हो, त्याग में जीवन का जिसने निर्वाह किया अर्थात जिन्होंने सर्वदा हमेशा दूसरों की खुशी के लिए अपना सब कुछ त्याग दिया, जिनका जीवन निष्काम अर्थात स्वार्थ रहित बीता। कहने का मतलब यही है कि जिन्होंने कभी लोभ लालच स्वार्थ देख समझा ही नहीं, तो ऐसे सतपुरुष राम की सर्वदा जय हो, कल्याण हो। तो यहाँ पर भी भाषा सरल है और वन देवता के राम की स्तुति का है सुंदर वर्णन हुआ है। आगे हम फिर पढ़ते हैं। तो नील शलिल नील शलिल प्रवाह से दो कमल ऊपर उठे, संपुटबद्ध हो सुस्थिर हुए। रत्न जटित किरीट रवि प्रतिबिंब बिंब सा हिल उठा, उतर कर नभियान से श्री राम जब नतशिर हुए। स्वस्ति वाचन का मधुर स्वर क्षीण, ले गई सारी दिशाएँ छीन, गूंज से अनुगूंज अनुगूंज रचती रही, हो गई स्वर मात्र सारी मही।
अब यहाँ पर कवि कहते हैं तो वन देवता द्वारा जो स्वस्ति वाचन किया गया करने के पश्चात नील सलिल प्रवाह से कि उनके नेत्रों के कमल के समान नेत्र <coughs> सॉरी कि श्री राम के नेत्र एक साथ ऊपर उठे और स्थिर होकर के देखने लगे। दो कमल ऊपर उठे, संपुटबद्ध हो सो स्थिर हुए। कवि ने उनके नेत्रों को कमल के समान बताया, जो नीले पानी से उठकर एक साथ जुड़कर ऊपर की तरफ़ देखते हैं। उनके नेत्रों का नेत्र भी है, वो नीले जल के समान है, जिनमें उनके नेत्र रूपी कमल खिले रहते हैं। रत्न जटित किरीट रवि प्रतिबिंब सा, जब राम अपने नेत्रों को ऊपर उठाकर नभयान से उतरकर वन देवता के समक्ष अपना शीश झुकाते हैं तो रत्नों से जड़ा उनका मुकुट सूर्य के प्रतिबिंब के समान हिल उठता है, हिल उठा। उतर कर नभयान से श्री राम जब नतसिर हुए तो जैसे ही राम ने नतमस्तक हुए वन देवता के सामने तो उनका रत्न जड़ित जो मुकुट था वो सूर्य के बिंब के समान, प्रतिबिंब के समान हिल उठा। आगे है कि स्वस्ति वाचन का मधुर स्वर क्षीण, ले गई सारी दिशाएँ छीन। तो वन देवता द्वारा किया गया स्वस्ति वाचन का मधुर स्वर अब धीरे धीरे क्षीण अर्थात कमजोर पड़ने लगा तथा वन देवता के मुख से निकले सभी मंत्रों को चारों दिशाएँ ले गई थीं, ले गई सारी दिशाएँ छीन, गूंज से अनुगूंज रचती रही, हो गई स्वर मात्र सारी मही, जिसके कारण पूरी पृथ्वी पर उन कल्याणकारी मंत्रों का उच्चारण अनुगूंज के रूप में अब भी चारों तरफ गूंज रहा था। अर्थात पूरी पृथ्वी स्वस्ति वाचन पदों की प्रतिध्वनि से भर गई थी, हर तरफ वही शब्द शब्द गूंज रहे थे। तो यहाँ पर इसमें उपमा एवं रूपक अलंकारों का प्रयोग हुआ। राम के नील कमल नेत्र की व्याख्या की गई है या उनकी उपमा दी गई है, और भाषा शैली सरल है ही बच्चों। बाकी का हम कल करेंगे। धन्यवाद बच्चों।